सेवा में श्रीमान दर्शक महोदय, सविनय निवेदन यह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाने की कृपा करें। अति महान कृपा होगी। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, Examophobia YouTube Channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग Jharkhand Current Affairs के भाग तीन पे चर्चा करेंगे। ये भाग तीन का करंट अफेयर जो है अक्टूबर 2020 के मंथ का करंट अफेयर है, जिसके तहत 63 एमसीक्यू बने हैं। साथ ही में उनके फैक्ट यानी एक्सप्लेनेशन पे भी हम लोग चर्चा करेंगे। जो आने वाले एग्जाम है JPSC प्रारंभिक परीक्षा, पटवारी, हाई कोर्ट, पुलिस, शिक्षक, जेल प्रहरी वगैरह या अकाउंटेंट वगैरह एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर होने वाला है। तो बने रहिए Examophobia YouTube Channel के साथ। देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, महात्मा गांधी की झारखंड यात्रा पुस्तक के लेखक कौन है? एक पुस्तक छपी है महात्मा गांधी की झारखंड यात्रा, उस पुस्तक के लेखक कौन है ये बताना है आपको। तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, अनुज कुमार सिन्हा है उस पुस्तक के लेखक। उस पुस्तक का नाम है महात्मा गांधी की झारखंड यात्रा। वरिष्ठ पत्रकार अनुज कुमार सिन्हा की पुस्तक महात्मा गांधी की झारखंड यात्रा मूल रूप से महात्मा गांधी के जीवन चरित्र व उनकी झारखंड यात्रा का प्रमाणिक दस्तावेज है। इस पुस्तक में गांधी जी की झारखंड यात्रा के कारणों का विस्तृत विवरण प्रकाशित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, झारखंड में स्वतंत्र रूप से मेडिकल यूनिवर्सिटी बनाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है, इस यूनिवर्सिटी का नाम क्या है ये बताना है आपको। तो दूसरे का सही जवाब है C option, Jaipal Singh Munda medical university. C option सही हो जाएगा। यूनिवर्सिटी का नाम है जो एक स्वतंत्र रूप से मेडिकल यूनिवर्सिटी बन रही है झारखंड में। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा, इस्पात नगरी बोकारो में स्थित जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान में एक नर तेंदुआ मृत पाया गया। इस तेंदुए का नाम क्या था? कहाँ पर पाया गया मृत? जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान में। ये कहाँ पर है? बोकारो में। तो उस तेंदुए का नाम बताना है आपको। तो तीसरे का सही जवाब है ए ऑप्शन, अक्षय नाम था उस तेंदुए का। यह लगभग 12 वर्ष का था। इसे 2014 में टाटा चिड़ियाघर से बोकारो लाया गया था। 2014 में टाटा चिड़ियाघर से बोकारो लाया गया था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा, झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन 1 से 11 अक्टूबर तक ऑनलाइन किया गया। इसका कौन सा संस्करण था ये बताना है आपको। ये झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का कौन सा संस्करण था ये? तो चौथे का सही जवाब है बी ऑप्शन, तीसरा संस्करण था।
लॉकडाउन की वजह से तीसरे झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन ऑनलाइन किया गया। इसमें तिरपन देशों की छः सौ सत्तावन फिल्में शामिल की गईं। इसमें पिचासी कैटेगरी में अवार्ड भी दिए गए। आगे बढ़ते हैं, देखते क्वेश्चन नंबर पांचवा। वर्ष 2020 का राष्ट्रीय उत्कृष्ट तकनीकी पुरस्कार से किसे नवाजा गया है? तो पांचवें का सही जवाब है सी ऑप्शन, राष्ट्रीय धातुकर्म प्रयोगशाला को सम्मानित किया गया है। ई कचरा रिसाइकलिंग के क्षेत्र में तकनीकी विकास करने के लिए राष्ट्रीय धातुकर्म प्रयोगशाला को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक अक्टूबर को राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस का आयोजन किया जाता है। इस वर्ष राज्य में रक्तदान पखवाड़ा कब से कब तक मनाया गया? तो छठे का सही जवाब क्या होगा? तो छठे का सही जवाब होगा बी ऑप्शन, एक अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर तक मनाया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, झारखंड के किस नेता को भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष के रूप में मनोनीत किया गया है? तो सातवें का सही जवाब है रघुवर दास और अन्नपूर्णा देवी को मनोनीत किया गया है, यानी सी ऑप्शन सही है, पहला और तीसरा सही है। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास व सांसद अन्नपूर्णा देवी को भाजपा का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मनोनीत किया गया है। वहीं राज्यसभा सांसद समीर उरांव को भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष की कमान सौंपी गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, झारखंड के किस जिले को तंबाकू नियंत्रण कानून कोटपा 2003 की धारा 4 के तहत धूम्रपान मुक्त जिला घोषित किया गया है? तो धूम्रपान मुक्त जिला किसे घोषित किया गया है, किस जिले को झारखंड के, ये बताना है आपको। तो आठवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, रांची को किया गया है धूम्रपान मुक्त जिला घोषित। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौवां, कोरोना महामारी में आयोजित देश के पहले खेल आयोजन झारखंड टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग का खिताब किसने जीता है? तो नौवें का सही जवाब क्या है? ए ऑप्शन, बोकारो ब्लास्टर्स ने झारखंड टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग का खिताब जीता है। विजेता बोकारो ब्लास्टर रहा है और उप विजेता दुमका डेयर डेविल्स रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, 825 करोड़ की लागत से 150 मेगावाट के फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट की स्थापना गेतल सूद में की जानी है। इसके लिए फरवरी 2019 में झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड और किस संस्था के बीच समझौता हुआ है? तो दसवें का सही जवाब है D option, solar energy corporation of India के साथ समझौता किया गया है।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, वर्तमान समय में झारखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकार के कार्यपालक अध्यक्ष कौन है? तो ग्यारह का सही जवाब हो जाएगा सी सी ऑप्शन सही हो जाएगा, न्यायाधीश एच सी मिश्रा हैं। सी ऑप्शन सही है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह, झारखंड एथलेटिक्स एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन है? तो बारह का सही जवाब है B Madhukant Pathak, B option सही है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कुडुख लिटरेरी सोसाइटी का राष्ट्रीय ऑनलाइन सम्मेलन कब आयोजित किया गया? तो तेरह का सही जवाब है सी ऑप्शन, तीस से इकतीस अक्टूबर के बीच में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह है, समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत राजकीय पारा शिक्षक और कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों के शिक्षकों और कर्मियों का कार्यकाल के दौरान निधन होने पर उनके आश्रितों को कितनी राशि दी गई? तो चौदह का सही जवाब है डी ऑप्शन, पाँच लाख रुपए दिए जा रहे हैं। इसके लिए कल्याण कोष का गठन किया गया है, जिसमें सदस्यों को दो सौ रुपये प्रति माह अंशदान करना होगा। पारा शिक्षक एवं कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों के शिक्षक एवं कर्मियों को रिटायरमेंट पर तीन लाख रुपए देने का प्रावधान भी किया गया है। अगला है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पशुपालन विभाग ने पशुओं के किस रोग के लिए जिलों में एडवाइजरी जारी की है? तो पंद्रह का सही जवाब है C option, lumpy skin disease के जो है एडवाइजरी जारी की गई है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, भविष्य में सारंडा जंगल में पक्षी अभयारण्य तैयार करने की योजना बनी है। विश्व प्रसिद्ध सारंडा जंगल में सौ साल बाद पक्षियों का सर्वे होगा। यह जंगल झारखंड के किस जिले में है? तो सोलह का सही जवाब क्या होगा? ए ऑप्शन, पश्चिमी सिंहभूमि में है ये जंगल, झारखंड के पश्चिमी सिंहभूमि में है। इस जंगल में जीव जंतुओं के अलावा पक्षियों की 200 से भी ज़्यादा दुर्लभ प्रजातियां मौजूद हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से किसको ट्रांजिट रूल से बाहर किया गया है? तो इनमें से किसको ट्रांजिट रूल से बाहर किया गया है ये बताना है आपको। तो सत्रह का सही जवाब क्या है? सी ऑप्शन, बांस को ट्रांजिट रूल से बाहर किया गया है। झारखंड वनोपज नीति 2020 में संशोधन किया गया है, जिसके तहत जलावन की लकड़ी एवं अन्य निजी कार्य के लिए उपयोग की गई लकड़ी पर किसी तरह का शुल्क नहीं लगेगा। नियमावली में संशोधन करते हुए जलावन की लकड़ी के साथ साथ बांस को भी विलोपित कर दिया गया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, झारखंड के किस नक्सल प्रभावित जिले में सेब, स्ट्रॉबेरी, ब्रोकली, बेबी कॉर्न, कैप्सिकम एवं मशरूम की खेती की जाने की तैयारी की जा रही है? तो अठारह का सही जवाब है ए ऑप्शन, पलामू में इन सब की खेती की जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, चलो रांची को रमणीक बनाए अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो उन्नीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, रांची नगर निगम द्वारा शुरू किया गया है ये प्रोग्राम। अगला है क्वेश्चन नंबर बीस, राज्य के कुपोषण प्रभावित कितने जिलों में बच्चों को चना गुड़ के लिए राशि दी जा रही है? तो बीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, बारह जिलों में बच्चों को चना गुड़ के लिए कुछ रुपए दिए जा रहे हैं। कितना दिया जा रहा है? एक सौ चालीस रुपये उनके पेरेंट्स के खातों में ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, जायजा प्रोजेक्ट के तहत महिलाओं को पच्चीस डिसमिल जमीन में ड्रिप इरिगेशन की सुविधा मुफ्त दी जाती है। यह प्रोजेक्ट किसके अंतर्गत कार्यरत है? तो इक्कीस का सही जवाब क्या होगा? बी, जे एस एल पी एस के तहत कार्यरत है। इस प्रोजेक्ट में महिलाओं को ड्रिप इरिगेशन के साथ साथ एक छोटा पॉली हाउस, वर्गी बेड और 10 किलोग्राम कोकोपीट दिया जाता है। अगला है क्वेश्चन नंबर बाईस, झारखंड राज्य के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हाजी हुसैन अंसारी का निधन हो गया। वे किस विधानसभा क्षेत्र का नेतृत्व कर रहे थे? तो बाईस का सही जवाब क्या है? बाईस का सही जवाब है डी ऑप्शन, मधुपुर का नेतृत्व कर रहे थे वे, मधुपुर विधानसभा का नेतृत्व कर रहे थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेईस, हाजी हुसैन अंसारी का संबंध किस पार्टी से था, यह भी बताना है। तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, झारखंड मुक्ति मोर्चा से है उनका संबंध, ए ऑप्शन सही है। इसी को ही झामुमो बोलते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, जैप वन से अलग होने वाली दूसरी वाहिनी का मुख्यालय कहाँ बनाया जाएगा? जैप वन से अलग होने वाली दूसरी वाहिनी का मुख्यालय कहाँ बनाया जाएगा? तो चौबीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, सिमलिया में बनाया जाएगा, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, झारखंड सरकार के द्वारा पहली बार अधिक संख्या में जिला खेल पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई, कितने जिलों में खेल पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, चौबीस जिलों में खेल पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई है।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26, कोरोना संक्रमण काल में ऑनलाइन पढ़ाई ही सहारा बन रहा है। इसके लिए झारखंड में एनसीईआरटी के अंतर्गत नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए एक प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है, इसका नाम क्या है? तो 26 का सही जवाब क्या होगा? बी ऑप्शन, जौहर पाठशाला नामक एक प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है, जिससे नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थी एनसीईआरटी की किताबों को पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, निजी स्कूल में पढ़ने वाले बीपीएल बच्चों की फीस का कितने प्रतिशत राशि केंद्र व राज्य सरकार के द्वारा वहन की जाती है? तो 27 का सही जवाब क्या होगा? 27 का सही जवाब है बी, 60% हिस्सा केंद्र वहन करता है और 40% राज्य वहन करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, फादर लुइस फ्रैंकन का निधन हो गया, वे कौन थे? 28 नंबर का, वे पूर्व निदेशक एक्स आई एस एस और पूर्व प्रचार संत जेवियर्स कॉलेज और पूर्व प्रचार रिम्स, ये सारे पदों पर वे नियुक्त किए जा चुके हैं पहले, तो इसलिए इसका सही जवाब होगा ई ऑप्शन, सभी ऑप्शन सही है यहाँ पे। अगला है क्वेश्चन नंबर 29, गेल इंडिया का मदर स्टेशन कहाँ खुलने वाला है? गेल इंडिया का मदर स्टेशन कहाँ खुलने वाला है? तो 29 का सही जवाब है सी ऑप्शन, नामकुम में खुलने वाला है। अगला है क्वेश्चन नंबर 30, आजीविका संवर्धन हुनर अभियान आशा के तहत कितने ग्रामीण महिलाओं को आजीविका के सशक्त माध्यम से जोड़ा जाएगा? तो 30 का सही जवाब है सी, 17 लाख जो है महिलाओं को, ग्रामीण महिलाओं को जोड़ा जाएगा इस मिशन के तहत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, इंटरनेशनल शूटर श्रेयसी सिंह भाजपा में शामिल हो गई, उन्हें किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है? तो 31 का सही जवाब है डी ऑप्शन, 2018 में उन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला है क्वेश्चन नंबर 32, तपन पटनायक को लाइफ टाइम अचीवमेंट और प्राइड ऑफ इंडिया से सम्मानित किया गया, इनका संबंध किस नृत्य से है? तो 32 का सही जवाब है ए ऑप्शन, छऊ नृत्य से इनका संबंध है।
अगला है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, wushu player of the week का पुरस्कार किसे दिया गया है? Wushu player of the week का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो तैंतीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, रोहित कुमार महतो को दिया गया है यह पुरस्कार। सिल्ली वुशु एकेडमी के रोहित कुमार महतो को wushu player of the week का अवार्ड मिला है। भारतीय खेल प्राधिकरण की तरफ से सर्टिफिकेट व टी शर्ट दिया गया है उन्हें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, किस स्वयंसेवी संस्था ने हेसातू तथा हरातू पंचायत में करीब 500 महोगनी के पौधे लगाए हैं? चौंतीस का सही जवाब क्या है? चौंतीस का सही आंसर है बी, अश्वत्था नामक पंचायत ने 500 महोगनी के पौधे लगाए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, झारखंड की मयूराक्षी नदी को बांधकर दुमका जिले में बनाए गए मसानजोर डैम को अब किस सरकार के द्वारा रिमोट सेंसर सिस्टम से कंट्रोल किया जाएगा? पैंतीस का राइट आंसर क्या होगा? तो पैंतीस का राइट आंसर है ए ऑप्शन, पश्चिम बंगाल द्वारा ये कंट्रोल किया जाएगा। इस रिमोट सेंसर सिस्टम का निर्माण बंगाल सिंचाई विभाग की तकनीकी शाखा कर रही है। करीब 19 करोड़ की लागत से कई अत्याधुनिक उपकरण लगाए जा रहे हैं इसमें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, एच ई सी के कार्यवाहक सी एम डी के रूप में किसका चयन किया गया है? छत्तीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, नलिन सिंघल का चयन किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, चक्रधरपुर निवासी शांति कुर्ली कीट विज्ञान में पीएचडी करने वाली पहली ट्राइबल बनी है। उन्होंने किस विश्वविद्यालय से पीएचडी की है? तो सैंतीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय से उन्होंने पीएचडी की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के अंतर्गत वेटनरी कॉलेज के डीन डॉक्टर सुशील प्रसाद को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया गया है। उन्होंने किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किया है? तो अड़तीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, पोल्ट्री सेक्टर में उन्होंने उत्कृष्ट कार्य किया है। ए ऑप्शन सही है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, अखिल भारतीय स्तर पर संचालित सोसाइटी ऑफ कृषि विज्ञान लुधियाना पंजाब द्वारा 126 कृषि विज्ञान केंद्र वैज्ञानिकों को उनके उल्लेखनीय कार्य के लिए राष्ट्रीय अवार्ड प्रदान किया गया। 126 वैज्ञानिकों में से झारखंड के कितने केवी के वैज्ञानिक शामिल हैं? तो उनतालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, चार वैज्ञानिक झारखंड के सम्मिलित हैं, जिसमें डॉक्टर पंकज सेठ हैं, धर्मा उरांव हैं, डॉक्टर अमृत झा हैं और डॉक्टर आरती वीणा हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चालीस, भारत सरकार के श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन मिशन के तहत राज्य के पंद्रह जिलों के सत्तावन पंचायतों का चयन किया गया है। इसका फेज वन और फेज टू किस विभाग या विभागों द्वारा संचालित किया जाएगा? तो चालीस का सही जवाब है ग्रामीण विकास विभाग और कृषि विभाग द्वारा संचालित किया जाएगा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, तीसरे झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म को एक्सीलेंस फिल्म का अवार्ड मिला है? तो इकतालीस का सही जवाब है B option, welcome to Jharkhand नामक फिल्म को एक्सीलेंट फिल्म का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, बिस्कोमान के निदेशक सोनाराम मुंडा का निधन हो गया। वे किस वर्ष आदिवासी कोटे से निर्विरोध निदेशक चुने गए थे? तो बयालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, 2012 और 2019 में वे निर्विरोध आदिवासी कोटे से निदेशक चुने गए थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, सोसाइटी ऑफ कृषि विज्ञान लुधियाना पंजाब द्वारा बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के दो कृषि वैज्ञानिकों को साइंटिस्ट अवार्ड दिया गया है, वे कौन हैं? तो तैंतालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, ई विनय कुमार और डॉक्टर आदर्श कुमार श्रीवास्तव को जो है साइंटिस्ट अवार्ड दिया गया है। ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चवालीस, राज्य के 1203 हाई स्कूल व प्लस टू विद्यालयों में कंप्यूटर एजुकेशन शुरू किया जाएगा। इसके लिए भारत सरकार व राज्य सरकार क्रमशः कितने फीसदी राशि देंगे? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, साठ प्रतिशत केंद्र देगा और चालीस प्रतिशत राज्य सरकार देगी। इसके लिए विद्यालयों में समग्र शिक्षा अभियान के तहत दस कंप्यूटर सेट लगाए जाएंगे प्रत्येक विद्यालय में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, झारखंड के किस पर्वतारोही ने माउंट ब्लैक पीक को फतेह किया है? तो पैंतालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, पंकज कुमार ने माउंट ब्लैक पीक को फतेह किया है। रांची के निवासी पंकज कुमार ने हिमालय की सरस्वती सीमा की सबसे ऊंची चोटी माउंट ब्लैक पीक पर तिरंगा फहराया है। यह चोटी छह हज़ार तीन सौ सत्तासी मीटर ऊंची है। पंकज ने 28 सितंबर से 13 अक्टूबर तक प्रसिद्ध पर्वतारोही वकील अहमद के साथ इस चोटी को फतेह किया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, एच ई सी पहली बार आर्म्ड व्हीकल बनाएगी, इसके लिए उसने इजराइल की किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो छियालीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, सला डॉट के साथ समझौता किया है। सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, फिल्म फेडरेशन ऑफ झारखंड का संरक्षक किसे बनाया गया है? तो सैंतालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, सुधीर कुमार को झारखंड फिल्म फेडरेशन का नया संरक्षक बनाया गया है। अगला है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, मैथन स्टील का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो अड़तालीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, द ग्रेट खली को मैथन स्टील का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, दीदी बाड़ी योजना के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? चार कथन दिए गए हैं दीदी बाड़ी योजना से संबंधित, उनमें से चुन के बताना है कि कौन सा कथन सही है। देखते हैं, पहला कथन है, इसका मुख्य उद्देश्य झारखंड से कुपोषण की समस्या को जड़ से खत्म करना है। ये कथन बिल्कुल ही सही है। दूसरा है, यह मनरेगा और स्टेट लाइवलीहुड प्रमोशन सोसाइटी यानी जे एस एल पी एस के सहयोग से शुरू की गई है और इस अभियान के तहत पाँच लाख परिवारों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। ये तीनों ही कथन सही है, यानी डी ऑप्शन सही है कि उपयुक्त कथन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास, नीलोत्पल मृणाल के किस उपन्यास पर फिल्म बनेगी? तो पचास का सही जवाब क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, अवघड़ अवघड़ नामक उपन्यास पर फिल्म बनेगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, प्रेम सन्स मोटर्स को चौदह ऑल इंडिया टॉप अवार्ड से नवाजा गया है, यह अवार्ड किसके द्वारा प्रदान किया गया? तो इक्यावन का सही जवाब है A option, Maruti Suzuki India limited द्वारा प्रदान किए गए ये अवार्ड। अगला है क्वेश्चन नंबर बावन, राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने कितनी संख्या से अधिक पशुधन रखने पर कंसेंट टू इस्टेब्लिशमेंट और कंसेंट टू ऑपरेट लेने का आदेश दिया है? बावन का सही जवाब हो जाएगा ए ऑप्शन, दस से अधिक पशुधन रखने पे ये सी टी ई और सी टी ओ लेने का आदेश दिया गया है राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा।
अगला है क्वेश्चन नंबर तिरपन, Coal mines planning and designing institute का म्यूजियम झारखंड के किस जिले में स्थित है? तिरपन का सही जवाब है सी ऑप्शन, रांची में स्थित है। इस म्यूजियम का निर्माण उन्नीस सौ इक्यानवे में पूरा हुआ था। इसके बाद यह विशेष अवसर पर ही आम लोगों के लिए खोला जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, मोस्ट इंस्पायरिंग वाइस चांसलर के अवार्ड से प्रोफेसर एस सी गर्ग को सम्मानित किया गया। वे किस विश्वविद्यालय के कुलपति हैं? तो चौवन का सही जवाब है डी, उषा मार्टिन विश्वविद्यालय के कुलपति हैं वे, जिन्हें मोस्ट इंस्पायरिंग वाइस चांसलर के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन, केंद्रीय शिक्षा विभाग के इनोवेशन सेल की ओर से चल रही इंस्टीट्यूशंस इनोवेशन काउंसिल ने देश भर के इंजीनियरिंग कॉलेज की रैंकिंग लिस्ट जारी की है। इसमें झारखंड के कितने कॉलेजों को रैंकिंग मिली है? तो पचपन का सही जवाब है सी ऑप्शन, झारखंड के पाँच जो है कॉलेजों को रैंकिंग मिली है। इस रैंक लिस्ट में झारखंड के पाँच कॉलेज शामिल किए गए हैं। इसमें I S M Dhanbad, N I T Jamshedpur, B I T Sindri, Dumka engineering college और B I T extension centre Deoghar को सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, अभी हाल ही में खेल विभाग की नई वेबसाइट लॉन्च हुई है, निम्न में से सही वेबसाइट कौन सी है? तो छप्पन का सही जवाब है A option, sport sports dot Jharkhand dot government dot in. Next है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, मनरेगा के तहत राज्य भर में पैंतीस दिनों के रोजगार उपलब्ध कराने के लिए एक विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत कितने मानव दिवस सृजन करने का लक्ष्य रखा गया है? तो सत्तावन का सही जवाब है सी ऑप्शन। सत्तावन का सही जवाब है सी ऑप्शन, 1.5 करोड़ लोगों को रोजगार सृजन का लक्ष्य रखा गया है। इसके विरुद्ध 1.38 करोड़ मानव दिवस सृजित किए गए हैं, जो कि लगभग बावन प्रतिशत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, अभी हाल ही में हजारीबाग जिले के किस प्रखंड से प्राचीन कालीन टब व चूल्हे के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो अट्ठावन का सही जवाब है बी ऑप्शन, बड़का गांव से, बड़का गांव से ये अवशेष प्राप्त हुए हैं।
ये अवशेष बड़कागांव प्रखंड के अवसरा पठारी और उरीमारी रोड स्थित जोमिया घाटी से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ, झारखंड कैबिनेट ने आदर्श विद्यालय योजना के तहत राज्य के कितने विद्यालयों को आदर्श यानी उत्कृष्ट विद्यालय बनाने की स्वीकृति दे दी है? तो उनसठ का सही जवाब है बी, अस्सी विद्यालयों को उत्कृष्ट विद्यालय बनाया जाएगा। इन विद्यालयों को संसाधन युक्त बनाने के लिए इस वर्ष लगभग 350 करोड़ रुपए खर्च करने का प्रस्ताव रखा गया है। कैबिनेट ने आदर्श विद्यालय योजना के तहत राज्य के 80 विद्यालयों को जिला स्तर पर उत्कृष्ट विद्यालय एवं प्रखंड व पंचायत स्तर पर 4416 विद्यालयों को आदर्श विद्यालय के रूप में विकसित करने की अनुमति प्रदान की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर साठ, झारखंड लोक सेवा आयोग यानी JPSC के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो साठ का सही जवाब है बी, अमिताभ चौधरी नए अध्यक्ष बनाए गए हैं JPSC के। अगला है क्वेश्चन नंबर इकसठ, छऊ गुरु पद्मश्री पंडित श्यामा चरणपति का चौरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्हें भारत सरकार द्वारा किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो इकसठ का सही जवाब क्या है? डी ऑप्शन, 2006 में उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बासठ, भारत सरकार द्वारा संचालित इंस्पायर अवार्ड स्कीम में झारखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बासठ का सही जवाब है डी ऑप्शन, चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ और इस सेट का अंतिम question. Institute of innovation counselling की ओर से drugs research drugs research hackathon का आयोजन किया जा रहा है। झारखंड से कौन सा संस्थान इसमें हिस्सा लेगा? तो तिरसठ का सही जवाब है ए ऑप्शन, बीआईटी मेसरा इसमें हिस्सा लेने वाला है। बीआईटी मेसरा का biotechnology engineering department drugs research hackathon में हिस्सा लेने वाला है। इस ड्रग्स रिकवरी हैकेथॉन का उद्देश्य कम्प्यूटेशनल एडेड ड्रग्स डिजाइनिंग से है, यानी कम खर्च में दवा का विश्लेषण कर उसे किसी भी बीमारी के इलाज के लिए तैयार करने से है। तो दोस्तों ये है अक्टूबर 2020 का झारखंड से रिलेटेड करंट अफेयर, जिसके तहत 63 एमसीक्यू सॉल्व किए हैं, साथ ही में उनका डिस्क्रिप्शन रूप भी देखा है।
तो इसी तरीके से हम डेली एक सेट लेकर आते रहेंगे मंथ वाइज। फिर इसके बाद मॉडल पेपर टाइप में भी करंट अफेयर सॉल्व करेंगे, साथ ही में प्रैक्टिस पेपर भी सॉल्व करेंगे। JPSC की वैकेंसी जल्दी आने वाली है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching Examophobia. धन्यवाद।
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।